उस बीच बड़ी ख़वार पन्ना से मिल रही है जहाँ पर सागर लोकायुक्त की टीम ने एक बड़ी कारवई को अन्जाम दिया है एक रिश्वत खोर उपियंतिरी पर गाजगरी है बता दे कि 7 लाग रुपे की रिश्वत लिते मनोज रिछारिया गृपतार हुए है एक लाग रुपे नगदी और 6 लाग रुपे का चेक भी बराबद हुआ है पन्ना कोद वाली थानक शेत्र का ये पूरा मामला है जहाँ पर फरियादी भरत पांडे ने शिकायत की थी उनके शिकायत पर लोकायुक्त ने ये बड़ी कारवई की है बड़ी खबार पन्ना से मिल रही है जहाँ पर सागर रुपायुक्त की इम ने एक बड़ी कारवई को अंजाम दिया है एक रिश्वत खोर उपियंतरी को रंगे हाथों गरिफतार किया है बता दे कि शात लाग रुपे की रिश्वत लेते मनोज रिचारिया गरिफतार हु बड़ी थी उनके शिकायत पर ये बड़ी कारवई हुई है और इस खवर पर अधिक जानकारी देंगे हमारे पन्ना से प्रकार्टी की रिच्वत खोरी थी और जो रिच्वत खोर उपियंतरी है उनको गरिफतार कर लिया गया है इस खवर को लेकर क्या कुछ अपडेट है जी ममला ये है अफ भरतमिलनपंडे कांडरेसी नेता भी है और रोड के थेगदार भी है लेकिन इनके कुछ देए प्लबकाया पड़े धर ओना थी लिके लिग शी से ली छल्ते एनेके पर अवा अवाज कील्य हुआ खो हुए, तब लेक ट्रेफ हुए नहने के ब tweeting जा अरके देखा तो इंद्रपुरी कालोनी में एक लाख रुपे नगत जी मंजूरेचारिया को और एक चार लाख की चेक और एक दो लाख की चेक इनको दी गई उत रंद टीमने ने रंगे हाथों पकड़ा और गिरफतार भी गिया इनके एक ही जगह है पन्ना जिले में ये कई बरसों से जी जमे हुए हैं और इनका ये खेल चलता बहुत पुराना है जी आज रंगे हाथों पकड़े गए हैं देखिए अब क्या होता है आगे जी बलकुल लेकिन जिस परकार से पूरी कारवाई हुई है लोकाय उक्तिने उने ग्रफतार कर लिया है आगे कि क्या का प्रोसेसिंग रहे गी और किस तरीके से पोश्टाःट की जा रही है और कितने मामले उन पर फिला निकले हैं भरत जी इनके ऊपर कई मामले निकलेगे हैं जी क्योंकि ये एक बर से नहीं बेगत करीब आट-nो वरसों से पन्ना में ही जमे हैं तकर इनका ट्रांस्पर भी ह बनी हुई है बराबर रिस्पत लेना और जितने भी निर्माल कार हुए हैं सब में भिष्टाचारी इंगीप चरम सीमा पर रहे हैं जी बलकुल तमाम जानकाली के लिए राज्ये श्री आपका बहुत शुक्रिया पलपल की अपडेट हमारे दर्शकों तक देते रहिएगा त 6 लाक रुपे का जग भी उनके पास से बरामद हुआ है और यह पूरा मामला पन्ना कोद वालिक थानक शुत्र का बताया जा रहा है